मॉर्निंग स्टूडेंट्स ज्वार भाटा उत्पत्ति के हम सिद्धांत या परिकल्पनाएँ पढ़ रहे थे। उनमें हमने पहले चर्चा की है न्यूटन के संतुलन सिद्धांत की। आज हम बात करेंगे प्रगामी तरंग सिद्धांत, प्रोग्रेसिव वेव्स थ्योरी। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत के आधार पर ज्वार की उत्पत्ति के सिद्धांत की विसंगतियों को दूर करने के लिए 1833 में विलियम वेवेल ने प्रगामी तरंग सिद्धांत प्रतिपादित किया। मतलब कि पहला सिद्धांत न्यूटन का संतुलन सिद्धांत ही आया था। तो जब पहले कोई सिद्धांत प्रतिपादित हो गया है तो जो अगले विद्वान होते हैं उनके लिए ये आसान होता है कि उस सिद्धांत में से जो चीज़ें काम की हों उन्हें वे एक्सेप्ट कर लें और जहाँ आलोचना हो उस सिद्धांत में जो कमियाँ नज़र आएँ उन्हें वो दूर करने का प्रयास करें। तो जो न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत में ज्वार की उत्पत्ति की विसंगतियाँ थीं कि एक स्थान पर ही दोलन नहीं होता है जल का, जल आगे की ओर बढ़ता है, तटवर्ती स्थितियाँ होती हैं, नित्तल के जैसे उच्चावच होते हैं, जैसे कटक हुआ, जैसे कि महाद्वीपों मग्न तट हुए, उनका भी ज्वार भाटा की उत्पत्ति पर और प्रवाह पर प्रभाव पड़ता है। तो इन्हीं विसंगतियों को दूर करने के लिए विलियम वेवेल्स ने प्रगामी तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन 1833 में किया। वेवेल के अनुसार ज्वारीय तरंग की उत्पत्ति दक्षिणी महासागर में होती है, क्योंकि यहाँ थल का अभाव है। चंद्रमा एवं सूर्य का गुरुत्वीय बल इस जलीय भाग पर सर्वाधिक कार्य करता है, जिससे दक्षिणी महासागर में स्टैंडिंग वेव्स उत्पन्न होती हैं तथा पृथ्वी का घूर्णन जो पश्चिम से पूर्व की ओर हो रहा है, इन स्टैंडिंग वेव्स को पश्चिम की ओर प्राथमिक तरंग के रूप में संचरित करता है। जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं, जो स्टैंडिंग वेव्स हैं वहाँ पर पहले प्राथमिक वेव्स हैं और फिर वो तट से टकराकर फिर आगे की ओर गति करती हैं। ये प्राथमिक तरंग पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं, दक्षिणी महाद्वीपों के अंतरिपों से टकराकर, मतलब तटवर्ती भाग, अंतरिप है तटवर्ती भागों से टकराकर उत्तर की ओर द्वितीयक तरंग के रूप में प्रचलित होती है। इसे डाइवर्ट वेव्स, व्युत्पन्न तरंग भी कहते हैं। ये तरंगें महासागरीय कटकों से टकराकर तटों की ओर फैल जाती हैं तथा विपरीत तटों पर ज्वार उत्पन्न करती हैं। द्वितीयक तरंग उत्तर की ओर संचरण में निरंतर तीव्र होते हैं, क्योंकि महासागर उत्तर की ओर संकीर्ण होते जा रहे हैं। इस प्रकार ज्वारीय तरंग दक्षिण से उत्तर की ओर अग्रसर होती है तथा महासागरों के विपरीत तटों पर जाकर ज्वार उत्पन्न करती है। यह एक अवैज्ञानिक सिद्धांत है, परंतु इस सिद्धांत में पृथ्वी के घूर्णन, जल की गहराई, जल थल के वितरण, नित्तल के उच्चावच जैसे कई विचार हैं। देखिए, ये जो वेवेल्स का विचार है वो असंगत है कई मामलों में, क्योंकि इन्होंने मूल रूप से जो कारण था सूर्य चंद्रमा के बल, उसका केवल न्यूटन के बल के आधार पर सहारा लिया। बाकी इनका अपने सिद्धांत में, पूरे सिद्धांत में केवल ध्यान पृथ्वी के घूर्णन, जल की गहराई, जल थल के वितरण और नित्तल के उच्चावचों पर रहा। इन्होंने अपनी दृष्टि से काल्पनिक प्राथमिक तरंगे, द्वितीयक तरंगे जो तटियों से टकरा रही हैं उनके बारे में चर्चा की। अब अगर हम आलोचना की बात करें तो पहली आलोचना है ज्वार केवल दक्षिणी महासागर में ही उत्पन्न नहीं होते। पहली बात, जैसे कि वेवेल्स ने कहा कि दक्षिणी महासागर में उत्पन्न होंगे फिर वो उत्तर की ओर गति करेंगे, जबकि ऐसा नहीं है, ज्वार केवल दक्षिणी महासागर में उत्पन्न नहीं होते। दूसरा है, दक्षिणी महासागर में किसी भी प्रकार की प्राथमिक तरंग नहीं पाई जाती, बल्कि पछुआ प्रवाह है। तीसरा है, महाद्वीपों से टकराने के बाद तरंगों का वेग उत्तर की ओर घटना चाहिए। उत्तर की ओर वेग में वृद्धि क्यों होगी? जब कोई चीज़ किसी चीज़ से टकराएगी तो गति में क्षति होगी, तो ये गति बढ़ क्यों रही है, इसके बारे में वेवेल्स स्पष्टीकरण नहीं दे पाए। चौथा है, इस सिद्धांत के अनुसार ज्वार दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम से आते हैं, यह भी तर्क असंगत है, दक्षिण से उत्तर की ओर क्रमिक नहीं आते। फिर पांचवा है, ज्वार कभी भी दो विपरीत तटों पर एक साथ नहीं आ सकते, बल्कि अलग-अलग समय पर आते हैं। जब कटक से टकराने के बाद ज्वार दोनों तटों की ओर चल पड़े तो वहाँ एक ही समय पर आने चाहिए वेवेल्स के अनुसार, जबकि वास्तविकता में ऐसा नहीं है, दोनों तटों पर एक साथ ज्वार उत्पन्न नहीं होता है। इस आधार पर एक प्रयास है इनका कि पृथ्वी के घूर्णन, जल की गहराई, जल थल के वितरण और नित्तल के उच्चावच जैसे विचारों को सम्मिलित करने का, किंतु यह प्रगामी तरंग सिद्धांत मानक नहीं है, यह ज्वार भाटा की सही विवेचना नहीं करता। धन्यवाद।